डर्षफों को आप लोहों की विसर्स टेमान्ट में मैं European आर्ट में और अपने सीलेबस के नोसाल भी आज रोकोको स्टाइल आफ एरोपियन आर्ट के विसे में बात कर रहा हूं। यह रोकोको स्टाइल्स पेंटिंग में क्या महत्तु रखता है इसके विसाय में भी आप चालेंगे। कैसे इसने आगे बाली पीडी के तमाम जो समाजिक उपादान है जो मनुस्य जूड़ा रहता है कई छेत्रों को प्रभावित किया। इसने फैसन इंडेस्ट्रिस को भी प्रभावित किया ज्वेलरी इंडेस्ट्रिस को भी प्रभावित किया। आपड़ा विज्यो राट में क्या इंपक्ट है। हम उस पर बात करेंगे। जिसे अक्साद पुनर जागरन के बाद बरुक सेली के बाद नीजी आवासों या मठों में फवारों को सजाने के लिए मठों को सजाने के लिए किया जाता था। 1736 में डिजाइनर और जहरी जीन मोडेन ने प्रीमियर लिवर डेफार्म रुक्विले एट कार्टिल नाम से फरनीचर और इंटिरियर डिकुरेशन के अलंकरंग प्रारूपों के डिजाइनों का एक कैटलोग प्रकासित किया था। इस कैटलोग में फॉस्स टाइम रोकोई सब्द का प्रियोग प्रिंट के रूप में मिला। 19th century में इस सब्द का उप्योग अत्यदिक सजावती वास्तु कला या संगीत का वर्दन करने के लिए किया गया। अलंकर नात्मक संगीत के लिए 19th century सतावधी के मद्द से इस सब्द को कला इतिहासकारों ने स्विकार कर लिया। हलंकी सैली के इतिहासिक महत्तों के बारे में अभी भी बहुत सारे तर्क हैं बहस हैं। रोकोको को अक्सर इन्रोपिय कला के विकास में एक अलग अवधी के रुप में भी माना जाता है। रोकोको या उत्तर बारोक वास्तु कला और सजावट की एक असाधारन और नाटकिये सेली हैं। जो आश्चर और गति के तथा नाटकिये भ्रह्म पैदा करने के लिए अनेक विसमताओं को एक साथ प्रस्पूद करती है। बित्य चित्र में आश्चर और गति के नाटकिये भ्रहमत्मक तत्तों दिखाने हैं। गुमाओदार वक्रिये, रिखांकित डिजाइन, सोने की पॉलिस, आकरतियों का मुर्तिवत गठन सफेद मिस्त्र पेस्टल रंग को सामिल किया गया। अक्सर इसे बरोक अंदोलन के अंतिम अभिव्यक्ति के रुप में भी वर्नित किया जाता है। रोकोकश केज़ि, फ्रांस में 1730 के दसक में लूई 1405 के दवरान व्यापत और चारिक जयामेटीश सेलि के खिलाब प्रतिकरिया के रुप में शुरूई। इसे इस्टाइल रोकोई या रोकोई इस्टाइल के रूप में या रोसेल के रूप में लोग जानते थे चर्चा करते थे यह जल्द ही एउरोप के अन्य हिस्सों विशेश रुप से उत्तरी इतली आस्ट्रिया दक्चिनी दर्मनी मद एउरोप और रूस में फैल गया यह सैली जल्द ही अन्य कलाओं को भी विशेश रुप से मुर्तिकला फर्नीचर चान्दी के बर्दन कांच की बनीकृतियां पे नीजे निवासों के अंधरोनी हिस्सों को सज्जा करने के लिए प्रयोप की जाती रही किन्तु रोकोको कि कलाकारों के पास इसका अध्यात्निक पहलोगी था जिसके कारण बिशेश के अंधरोनी हिस्सों की सज्जा के लिए विशेश रूप से मद एवरोप में पुर्तगाल में और दच्छिन अमरिका में इस सहली का व्यापक उपयोग किया गया रोकोको सहली के तक तो कुछ फ्रांसिसी चित्रकारों के काम में भी दिखाई देते हैं जिसमें आसमात्रिक कर्व काउंटर कर्व और अन्य सुरम में विवरंग बिल्कुल फाइन डिटेल्स अतिस्योक्ति के साथ बहुत जादा मात्रा में सामल किया गया इसने पुर्वर्ती पहले के जो बरोक कला के अंदोलन थे उसको बिल्कुल ठंडा कर दिया सांथ कर दिया हलांकि फ्रांसिसी रोकों जो थी रोकों को भी जर्मनी के रोकों की उचाई को नहीं पहुंच पाया ओके इसके अग्रनी कलाकार कौन को थे एंटेनियो वातो विश्यस रूप से इनके चित्र साइथेरा तापू पर तित्रियात्त्रा जो लूब्र में है इसमें आप देख सकते हैं देहाती परिवेस में युवार राइसों के जस्न मनाते हुए जो यह चित्र वातों ने डिवलप किया आप इस चित्र में देख सकते हैं तो इस चित्र का जिसमें सभी लोग जस्न मनाने के लिए कत रहत हैं वह बहुत प्रभावित किया श्वी में वातों के मिर्ते हो गए लेकिन पूरे सताबदी के दौरां उनका काम उनके द्वारा किया गया काम कलाकारों को प्रभावित करता रहा है सजावती चित्र में वातों के उत्रादिकारी और जोसीले युवा फ्रांस्वा बूशी जो मैडन दी पंपोदेर चित्र के निर्माता हैं तो इस काम में आप देखेंगे कि इंद्रिय सम्वेदन सील्टा में दिखती है उनका प्रमुत काम जो है ट्वालेट आफ वीनेश यहां पर आप देख रहे हैं टाइलेट वीनेश का चित्र यह 1746 में बनाया गया और इस सैली का यह सबसे प्रसिद्ध उदारणों में से एक बन गया बुशे ने उस समय कि सभी विधाओं में भाग लिया बुशे ने टेपिश्टी डिजाइन किये परसिलोन मूर्तिकला के लिए मॉडल बनाये पेरिस ओपेरा और ओपेरा कॉमिक के लिए सेट डिजाइन किया और सैंट लारेंट के मेले के लिए भी सजावट कि इस जोस निकुलस लैंक्रेट जीन बैप्टिस्ट पैटर प्रहुप थे इस सैली ने विशेश रूप से फ्रांसवा लोमेने को प्रभावित किया 1735 में वर्साय के महल में हर्कुलस के सैलीन की च्छत की भविस सजावट इसने की भविस सज्जा इसने की वहां पर पेंटिंग मनाय रुकोको चित्रकारों में ट्रॉय सहर की जीन फ्रांसवा 1689 से 1772 तक जीन बैप्टिस्ट वैनलू 1685 से 1745 तक और इनके दो बेटे लुईस माइकल वैनलू 1707 से 1771 और चार्ल्स एमेडी फिलिप वैनलू 1719 से 1795 इनके छोटे भाई चार्ल्स एंड्रे वैनलू 1705 से 1765 और निकोलस लैंक्रेट 1690 से 1743 यह सामिन रहे हैं इटाल्वी चित्रकला की जो रोकोको सेली थी इसका आस्ट्रिया और दक्षनी जर्मनी में सबसे अधिक प्रभाव पढ़ा वैनिस के चित्रकार जीवन्य बातिस्त टाइपोलो और उनके बेटे जीवन्य डोमेनिको टाइपोलो को बुर्जवर्ग निवास के लिए भित्र चित्र बढ़ाने के लिए आमंत्रित किया गया था सबसे प्रमक्त चित्रकार जोहान बैप्तिस्ट जिमर्सन थे जिनोंने विस्तौर्थ की चर्च की छट को चित्रित किया मुर्तिकारों में जीन बैप्टिस्ट लुमियानो के सिल्प वेरितुमेंस और प्रोमेने 1760 में बनी निकुलस सेवस्टीम एडम का प्रोमेथियस जो 1762 में बनी और एडम ब्यूसर्दी का क्यूपिड जो 1744 इसमी का है इन मुर्तियों में रोकोको की जो स्टालाइजेशन है उसका विसे सुरुप से आप अधियन कर सकते हैं 1780-90 के दोरान के क्लाउड मार्केल के दोरा टेराकुटा में बनाई गई दे इंटॉक्सिकेशन अफ वाइन किरती भी रोकोको सैली की अप्रतीम उदारन है इस सेली के प्रमुख लक्षन क्या है आए इसे जानते हैं दा मेन करेक्टरिस्टिक आफ रोकोको स्टाल अफ रोकोको में प्रचूर मात्रा में सजावट के लिए कर्व्स काउंटर कर्व्स लहरदार रेखिक डिजाइन और प्रकृति के तत्व पत्तियां इत्यादी प्र अलंग करन से एक्दम सजीत कर देते यह साइली बेहद नाट किये थी जिसे पहली नजर में लोगों को प्रभावित करने के लिए प्रसूत किया था चैर्ज के फर्स को अक्सर उसकी योजना जो बनाते थे चैर्ज के फर्स की बहुत जटिल योजना होती थी जिसमें अंड प्रकार के समुद्री शिप एकंतस यानि शरीफा के पौधे और अन्य प्रकार के पौधों की पतियां पच्ची फुल गुल्दस्ते फल संगीत वादियंत स्वर्ग दूत और सुदूर पुर्वी देश की चीज जैसे चाइनिज देश के कुछ तत्व जैसे पैगोडा ड् स्टाइल्स को जाना कि कैसे इसका डिवलप्मेंट हुआ और कैसे के क्या क्या इसके प्रमुक्त तत्व हैं इसके प्रमुक्त चित्रकार कौन है कुछ एक मुर्तियों के उदारंग आपने जाने तो अमीद है आपको यह बिलकुल ही लेक्ट्चर प्रसंद आएगा और आप